इंट्रोस्पेक्शन शुरू करो, साथ साथ में चीज़ें सीख, सीखो। Okay so don't depend on others. सबसे पहले हमारा आता है introduction. It is very important part in essay. आपके दिमाग में भी आया होगा कि इन, एक अच्छा इंट्रोडक्शन क्या होता है, बिकॉज एक इंट्रोडक्शन से ही डिसाइड हो जाता है कि आप, आप आगे क्या लिखने वाले हो। सबसे पहले तो आप अपने एसे में कोई फिक्शनल स्टोरी ऐड कर सकते हो। फिक्शनल स्टोरी से मतलब है कि आप किसी कैरेक्टर को इंट्रोड्यूस कर दीजिए, ठीक है, राम श्याम और any any person you want to introduce. उस कैरेक्टर का जो बेसिकली थीम है, ठीक है, जो उसके साथ हुआ है, वो आपके एसे के कॉन्टेक्स्ट से मैच करना चाहिए। उस, उस, उस पर्टिकुलर कैरेक्टर का जो थीम है आपके कॉन्टेक्स्ट एस पूरे एसे में वो घूमना चाहिए, पूरे एसे में आपका वो कैरेक्टर जो है डिस्कस होना चाहिए। सो ये क्या करता है कि आपके एसे को ज़्यादा एंगेजिंग बनाता है और कहीं ना कहीं आपकी जो इनोवेशन है, जो क्रिएटिविटी है, इसको ज़्यादा अप्रिशिएट करते हैं। ऐसे में ही एक स्कोप होता है कि आप अपने, आप अपने कंटेंट में क्रिएटिविटी, इनोवेशन डाल सकते हैं। कोई बार नहीं है यहाँ पे आ, कहा जाता है कि इसमें ये मत डालो, वो मत करो, डायग्राम मत डालो, फ्लो चार्ट, जो आपका, जो आपको अच्छा लगता है आप उस तरह से इसको प्रेजेंट करें, बिकॉज आ, आ, कोई आपको सिखा नहीं सकता। Creativity something very very intrinsic in your personality, so try to use it. So you can use the fictional character अगर आप कंफर्टेबल हो तो। सेकेंडली, आप कोई रियल लाइफ एनेक्डोट भी यूज़ कर सकते हो। एनेक्डोट क्या होता है? कोई भी शॉर्ट स्टोरी, ठीक है, आप किसी मुन्ना लाल की स्टोरी इसमें डाल सकते हो। सेवेंटी एट्टी वर्ड्स की छोटी सी एनेक्डोट आपने जब डाल दिया, शॉर्ट स्टोरी आपने इंट्रोड्यूस करी, तो वहीं से आप अपनी जो है इंस्पिरेशन ड्राइव करो ऐसे की, कि हमें यहाँ से ये चीज़ देखने को मिलती है कि ऐसे में भी कुछ ऐसा ही पूछा गया है तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। तो एनेक्डोट से आप स्टार्ट कर सकते हो। नेक्स्ट तरीका है कि आप किसी कोट से स्टार्ट करते हो, वो कोट आपना लिखा हुआ कोट मत डालना, मतलब आप वो जो कोट है किसी एमिनेंट पर्सनैलिटी का होना चाहिए, पर मेक श्योर कि वो एमिनेंट पर्सनैलिटी कंट्रोवर्शियल ना हो या उनकी कोई स्टेटमेंट कंट्रोवर्शियल ना हो, उनका कोट कंट्रोवर्शियल ना हो। सो कोट से स्टार्ट करना भी एक अच्छा आइडिया है। उसके बाद में जैसे कि सभी को पता है कि आप सिंपल डेफिनेशन भी यूज़ कर सकते हो, बट ऐसा नहीं है कि कोई टेक्निकल डेफिनेशन आपने नहीं देनी है, ठीक है। आपका डेफिनेशन, आपके डेफिनेशन में एक ह्यूमन एलिमेंट होना चाहिए, बिकॉज ये ऐसे है, ये जीएस नहीं है, ठीक है। बहुत सारे बच्चे यही गलती करते हैं, जो जीएस में उन्होंने टेक्निकली चीज़ें पढ़ी होती हैं, मान लीजिए कोई इकोनॉमी के ऊपर क्वेश्चन आ गया या मान लीजिए साइंस के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर क्वेश्चन आ गया, तो आपने बहुत ही भारी भरकम टेक्निकल डेफिनेशन लिख दी। मान लीजिए क्वांटम कंप्यूटिंग के ऊपर आ गई, ठीक है, क्वांटम कंप्यूटिंग है, रोबोटिक्स है, नैनोटेक है, या मान लीजिए इकोनॉमी की कोई टर्म है मार्केट को लेके, आपने जितना टेक्निकल बनाएंगे आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले हैं। So make it more human, okay, human element उसमें होना चाहिए। देन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि how to develop main content. Introduction तो आपने देख लिया, तो मेन कंटेंट लिखने के बेसिकली कुछ अप्रोचेज होते हैं जो आप फॉलो कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट अप्रोच है आपके पास टेम्पोरल अप्रोच। टेम्पोरल अप्रोच में क्या होता है कि आप अपने स्टोरी, आप अपने ऐसे में पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के कॉन्टेक्स्ट में सारी चीज़ें डिस्कस कर सकते हो, ठीक है, ये एक तरीका होता है। सेकंड है आपके पास सेक्टोरियल अप्रोच। सेक्टोरियल अप्रोच में क्या है कि आपने आप सेक्टर वाइज चीज़ें लिख रहे हो, जैसे मान लीजिए आप मीडिया के ऊपर लिख रहे हैं, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पे लिख रहे हैं, कोई बिजनेस के बारे में लिख रहे हैं, ग्लोबल लेवल पे बात कर रहे हैं, नेशनल लेवल पे बात कर रहे हैं, रिलीजन है, पॉलिटिक्स है, ठीक है, स्पोर्ट्स हैं। तो आप डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स के बारे में जब आप बात करते हैं अपने एसे में तो उसको हम बोलते हैं सेक्टोरियल अप्रोच। टेम्पोरल अप्रोच में आपने देख लिया पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर। और थर्ड है आपके पास you can talk about various walks of life, ठीक है, कि आप अपने इंडिविजुअल लेवल पे बात कर रहे हैं, इंडिविजुअली ऐसे होता है, फैमिली लेवल्स पे ये चीज़ें देखने को मिलती हैं, सोसाइटल लेवल्स पे क्या होता है, ओके, कंट्री लेवल पे। अगर आप प्रोफेशनल लेवल पे लिखना चाहते हो, प्रोफेशनल लेवल, ठीक है, वर्क प्लेस, तो ये सब आपके होते हैं वॉक्स ऑफ लाइफ। आप अपने ऐसे को वॉक्स ऑफ लाइफ के अराउंड भी सेंटर्ड रख सकते हैं, ओके। नेक्स्ट आता है प्रॉब्लम्स एंड सॉल्यूशंस। यहाँ पे क्या होता है, बेसिकली आप इशू को डिस्कस करना शुरू किया तो उस इशू का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है, ठीक है, आप वो डिस्कस करोगे, कहाँ से वो चीज़ ओरिजिनेट हुई, उसका जेनेसिस कहाँ पे है, वो डिस्कस करने के बाद में आप करंट स्टेटस पे बात करोगे, रिपोर्ट्स दोगे, कुछ कमिटीज़ की फाइंडिंग्स दोगे, ठीक है, कि ये स्टेटस चल रहा है। और ये स्टेटस जानने के बाद में आप उसके अराउंड कुछ बेनिफिट्स भी होंगे तो उन बेनिफिट्स का डिस्कशन करोगे, ठीक है। Then जो प्रॉब्लम्स होंगी उस, उस इशू से रिलेटेड वो प्रॉब्लम डिस्कस करोगे। Then you have solutions, you will be talking about solutions. So this way you can represent your essay in the problems and solutions format. Okay, last में आपका आता है standard. This is my personal favourite because यहाँ पे क्या होता है कि आप आ, इन सभी अप्रोचेस को मिक्सअप कर देते हो एक ही में, या आप पेस्टल एनालिसिस कर देते हो। पेस्टल का क्या मतलब है? Political, economic, social, technical, legal, environmental, ठीक है। इन पैरामीटर्स के अराउंड आप अपने पूरे ऐसे को घुमाते हो, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि अगर आप पेस्टल एनालिसिस कर रहे हो तो आप आप अपने पेस्टल एनालिसिस को वॉक्स ऑफ लाइफ के कॉन्टेक्स्ट में भी बात कर सकते हो, टेम्पोरल अप्रोच भी उठा सकते हो, सेक्टोरियल अप्रोच भी ले सकते हो, प्रॉब्लम्स एंड सोल्यूशंस भी ले सकते हो। तो आपके पास फ्रीडम है बेसिकली, आप किसी एक पर्टिकुलर अप्रोच के साथ भी चल सकते हो, दो पर्टिकुलर अप्रोचेस को भी एक साइड एक साथ उठा सकते हो, तीन को उठा सकते हो, या आ, मैं पर्सनली ये मानता हूँ कि अगर आपके पास एक अच्छा मल्टी डायमेंशनल ऐसे बनाना चाहते हो तो आप पाँचों को जोड़ के कैसे लिख सकते हो। अब वो कैसे लिखना है हम एक सैंपल ऐसे उठाएँगे नेक्स्ट video में, ठीक है, वहाँ मैं आपको बताऊँगा कि कैसे कैसे लिखना है एक पर्टिकुलर टॉपिक पे। Then conclusion, देखिए कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट है because it is it is expected from an officer that he should be a good finisher. जो काम उन्होंने शुरू किया है उसको फिनिश किया जाए। तो ये आपकी पर्सनैलिटी में रिफ्लेक्ट होता है आपके कंक्लूजन से कि आपने कंक्लूजन को जस्टिफाई किया या नहीं किया, ठीक है। तो कंक्लूजन में क्या होना चाहिए, you have to summarise your whole essay into three to four sentences. कुछ ऐसे तीन चार पावरफुल सेंटेंसेस लिख दीजिए जिससे ये लगे कि आपने पूरे एसे को समराइज़ कर दिया। जो भी आपने अपने पूरे एसे में कीवर्ड्स यूज़ किए हैं, जो जिनके अराउंड आपने पूरी डिस्कशन करी है, उन कीवर्ड्स को आप कलेक्ट करके तीन चार सेंटेंस में, मतलब चलो पाँच सेंटेंस ले लो, पाँच सेंटेंस में पूरे कंक्लूजन को लिख डालो, ठीक है। साथ साथ में आपने ध्यान रखना है कि आपका जो कंक्लूजन है बहुत ल्यूसिड प्रिसाइज होना चाहिए, टू the point होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब अभी भी आप कुछ डायमेंशंस ऐड करते हुए मत दिखो। अब जो लिख दिया है, जो लिखा है उसको वाइंड अप करो, उसको कम शब्दों में वाइंड अप करने की कोशिश करो। और वाइंड अप करते हुए आपको चीज़ का ध्यान रखना है that it should be visionary, okay, solution centric होना चाहिए, ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए और सबसे इंपॉर्टेंट प्रैक्टिकल होना चाहिए, प्रैग्मेटिक सोल्यूशन होना चाहिए। कुछ ऐसा सोल्यूशन मत दीजिए जो बेसिकली uh, पॉसिबल ही नहीं है रियल लाइफ में। Now this is important कि देखिए, जैसे अगर आपने कैरेक्टर uh, इंट्रोड्यूस किया था शॉर्ट स्टोरी के थ्रू, या मान लीजिए वो जो आपने स्टार्टिंग में स्टोरी डाली थी उसमें जो कैरेक्टर था, अब उस कैरेक्टर को अकम्प्लिश भी करना है आपने, ठीक है। You so accomplishing the character you have started your essay with, because it gives a sense of completeness to your essay, okay. उस कैरेक्टर को जस्टिफाई करना है कंक्लूजन में, उसको आपने इंट्रोडक्शन में डाला था, उसे आपको अपने कंक्लूजन में कैरेक्टर में जस्टिफाई करना है। इसके साथ में मैंने कुछ डूज एंड डोंट्स बनाए हैं और इन डूज एंड डोंट्स को आप स्ट्रिक्टली फॉलो करें while you are writing essay. तो फर्स्ट पे हमारा आता है your sentences should be short and meaningful, okay. ज़्यादा बड़े सेंटेंसेस मत लिखिए, अगर आपको लार्ज सेंटेंस लिखना भी है तो वो ज़्यादा मीनिंगफुल होना चाहिए और कॉमा वगैरह उसमें यूज़ करते रहें। देखिए वोकेबलरी कहीं ना कहीं आपको एज ज़रूर देती है बाकी एस्पिरेंट से, बट अपने वोकेबलरी ज़्यादा टेक्निकल मत यूज़ कर देना, शशि थरूर टाइप वोकेबलरी कि बाद में वो एग्जामिनर को ही समझ में ना आए कि आपने क्या लिखा है। ऐसे में कोई ग्रामेटिक मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर आप ग्रामर मिस्टेक कर रहे हैं ना तो आपके मार्क्स कटने वाले हैं। सो आप अपनी हैंड राइटिंग ठीक रखें।
और ग्रामर मिस्टेक ना करें, क्योंकि होता क्या है कि अगर ऐसे पढ़ते हुए ज़रा सा भी स्ट्रेस एग्जामिनर के माइंड में पड़ेगा या उसको, उसको ढूंढना पड़ेगा कुछ आपके ऐसे के अंदर कॉन्टेक्स्ट को, तो आपको मार्क्स नहीं मिलने वाले। मेक ईजी फॉर हिम और हर। अगर वो आपका ऐसे पढ़े उनको लगे ही ना कि मतलब कहीं ग्रामर मिस्टेक है, वो बस पढ़ते जा रहा है आराम से, ठीक है, फैसिलिटेट हो रही है उसकी विजन। तो इस तरह से आपको ऐसे लिखना है। You have to give a catchy sub headings. देखिए हेडिंग और sub heading definitely makes a very good, it makes a very big difference. कैसे? जैसे मान लीजिए you you was talking about nuclear energy, okay, so या तो आप ऐसे लिख सकते हो merits and demerits of nuclear energy, ठीक है। तो ये जो हेडिंग है वो काफ़ी बोरिंग है, मतलब कॉमन है। आप ऐसे लिख सकते हो न्यूक्लियर एनर्जी ऐसे करके प्रॉमिस और पेरिल, आप ऐसे भी लिख सकते हो। या सोशल मीडिया पे बात कर रहे हो तो merits and demerits of social media की जगह आप ऐसे भी लिख सकते हो social media double edged sword, double edged sword. तो आपको ये डिस्कस करना पड़ेगा कि डबल एज्ड स्वॉर्ड कैसी है, वो भी मतलब मेरिट एंड डीमेरिट वाली बात हो गई ये भी, प्रॉमिस और पेरिल कैसे है न्यूक्लियर एनर्जी। तो इस तरह से कैची सब हेडिंग्स देने से क्या होता है कि आपका ऐसे और ज़्यादा निखर जाता है और ज़्यादा उसको मीनिंगफुल बना देता है और एंगेजिंग कर देता है एग्जामिनर के लिए। In the main body each para must have an argument. आपके पैरा में आप कुछ आर्गूमेंट करते हुए देखने चाहिए, कोई आइडिया डिस्कस करते हुए आपका ऐसे रिफ्लेक्ट होना चाहिए, कुछ रीजनिंग होनी चाहिए आपके ऐसे के अंदर, आपके पैरा के अंदर, and that should be substantiated by certain arguments. मतलब आपके आर्गूमेंट जो हैं वो बैक बैकअप होने चाहिए किसी डाटा के रिपोर्ट से, फैक्ट से, कोई फाइंडिंग से, कोई कमिटी रिकमेंडेशंस आप दे सकते हो, ठीक है, ओपिनियंस या स्टैंडर्ड स्टेटमेंट्स हैं किसी बड़ी एमिनेंट पर्सनैलिटी की, नोबल लॉरेट हैं, ठीक है, वो क्या कहते हैं अगर इकोनॉमी में ये इशू आया है। अगर आप इन सब चीज़ों को यूज़ करते हैं अपने ऐसे में तो इसका मतलब है कि आप सिर्फ नॉलेजेबल पर्सन ही नहीं है, आपके अंदर क्रिएटिविटी भी है और चीज़ों को आर्टिकुलेट करने की टेंडेंसी आपके अंदर अच्छी है। आर्टिकुलेट करने की एक स्किल होती है, वो that is important for an officer. Now while writing you have to avoid certain things which are those, don't rush out of the context. Dimensions लिखने के चक्कर में आप अपने बेसिक जो कोर कॉन्टेक्स्ट है उसी मत भूल जाइएगा, उसको ज़रूर कैरी फॉरवर्ड करना है हर पैरा में, हर डायमेंशन में। Avoid focusing on one point. I am repeating, avoid focusing on one point, rather add dimensions. जैसे मैंने आपको पेस्टल बताया, ठीक है, temporal approach, sectoral approach, dimensions, और जितना ज़्यादा डायमेंशन ऐड करोगे आपको उतने ज़्यादा मार्क्स मिलने वाले हैं। क्रिटिकलिटी डालिए आप अपने ऐसे में क्रिटिकलिटी का मतलब है कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों पॉइंट्स डिस्कस करें, ठीक है। तो try to allocate equal time to each essay होता है क्या है कि हम एक ऐसे पे ज़्यादा फोकस कर देते हैं, दूसरा ऐसे बिल्कुल कम्प्लीटली इग्नोर हो जाता है। लिखने तो एक हज़ार से बारह सौ वर्ड्स है ना एक ऐसे में, मतलब दो हज़ार वर्ड्स लिखने हैं, तो प्रैक्टिस करिएगा कि आप दोनों ऐसे को टाइमली लिख सको। पैटर्न चेंज नहीं होता है नेक्स्ट यूपीएससी में, दो ही ऐसे आते हैं, तो आपको प्रैक्टिस करके जाना चाहिए कि हम एटलीस्ट दो या तीन या चार, मेरे हिसाब से तो आपको चार ऐसे लिखने की प्रैक्टिस करके जाना चाहिए कि अगर मान लो मीन टाइम तीन ऐसे आ जाते हैं, चार ऐसे छोटे ऐसे आ जाए, ठीक है, बड़े हज़ार वर्ड वाले ऐसे ना आए तो भी आप उसको जस्टिफाई कर लो। तो practice well before sitting in actual exam. और सबसे इंपॉर्टेंट है you have to avoid any extreme statement. कोई भी एक्सट्रीम स्टैंड लेने से बचो। ओके, नो मैटर आपकी आइडियोलॉजी कितनी अच्छी है, आप कितनी अच्छी बात कर रहे हो, बट uh, उस चक्कर में आप अपने एक्सट्रीम स्टैंड नहीं लेना लेना नहीं है। अगर कोई इशू एक्सट्रीम है या आपकी एक्सट्रीम ओपिनियन की uh, को टेस्ट कर रहा है, तो in that condition you have to balance things out. Now how will you balance things out? You you will have to use the constitutional ideals, ठीक है, एज अ बेंचमार्क की कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंगली ऐसा होना चाहिए, या किसी भी प्रोग्रेसिव वैल्यू सिस्टम को वहाँ पे कोट कर सकते हो कि एक अच्छे सभ्य समाज में ऐसे ऐसी ऐसी चीज़ें होती हैं या इन सब चीज़ों को डिस्करेज करना चाहिए, ठीक है। ये नहीं है कि आप वहाँ पे गोली मार दो और जेल में डाल दो, ऐसे ऐसी स्टेटमेंट्स जो हैं इनको आपको डिस्करेज करना है। Basically you have not you have to avoid extreme stance at all cost. Don't hurry. Now what does what does it mean don't hurry? देखिए ये आपका ऐसे है और आपके ऐसे में ये कंक्लूज इधर इंट्रोडक्शन है, यहाँ बॉडी है और इधर कंक्लूजन है। तो आप अपने इंट्रोडक्शन में क्या लिखने वाले हो, बॉडी और कंक्लूजन में, या आप एक बेसिक फ्रेमवर्क, रफ सा फ्रेमवर्क अपने ऐसे स्टार्ट करने से पहले बना लीजिए। हार्डली आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे अगर आप वेल प्रैक्टिस्ड एस्पिरेंट हो। इंट्रोडक्शन में पॉइंट्स लिख लो, हेडिंग सब हेडिंग डाल दो कि मैं ये चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ, या कीवर्ड्स बेसिकली लिख लो कि मैं इन कीवर्ड्स को इंट्रोडक्शन में लिखने वाला हूँ। मेन्स जो आपका बॉडी है, बॉडी में आप अपनी हेडिंग सब हेडिंग उसके अंदर जो पॉइंट्स हैं उन्हें लिख सकते हो, ठीक है। ये रफ में लिख लेना आपको कि मैं ये सब चीज़ें डिस्कस करने वाला हूँ। इससे क्या होगा कि एक तो आपका कंटेंट भी रिफाइन हो जाएगा और सीक्वेंस भी इंश्योर हो जाएगा कि आपको किस सीक्वेंस में लिखना है। और इसी तरह से आपको जैसे कीवर्ड उसमें लिखे हैं, ऐसे ऐसे कीवर्ड आपको बना लेने हैं कंक्लूजन के लिए, ठीक है। स्टैंडर्ड कीवर्ड्स प्रैक्टिस कर लेना, कोशिश करना कि योजना जैसी मैगजीन से आप स्टैंडर्ड कंक्लूजन उठा के कीवर्ड्स तैयार रखो कि आप सिर्फ एग्जाम में जाके उसको डाल दो वहाँ पे।
तो ये बेसिक फ्रेमवर्क बनाने में आपको पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे। मतलब चलो जो ज़्यादा प्रैक्टिस जिनकी नहीं है उनको आधा घंटा लग जाएगा, थर्टी मिनट लग जाएंगे, ट्वेंटी फाइव मिनट लग जाएंगे। बट प्रैक्टिस के साथ बिलीव मी आपको दस से बारह हार्डली पंद्रह मिनट लगते हैं अगर आप प्रैक्टिस अच्छे से करके जाते हो। तो ये बेसिक फ्रेमवर्क ज़रूर बना लो। ऐसे लिखने से पहले दस पंद्रह मिनट दे दो, कोई बात नहीं, अगर आप दो मिनट ज़्यादा भी ले लोगे बट आपका ऐसे अच्छा हो जाएगा, ठीक है, आप, आपका कंट्रोल अच्छा हो जाएगा कंटेंट के ऊपर। सबसे बड़ा क्वेश्चन ऐसे राइटिंग में बार बार स्टूडेंट्स पूछते हैं और मेरे भी दिमाग में यही था जब मैं ऐसे पहली बार लिखने वाला था, that how to maintain flow and coherence. होता है क्या है बेसिकली जो नॉन आर्ट्स बैकग्राउंड्स हैं उनके लिए काफ़ी टफ रहता है एक्सप्रेशन में चीज़ों को आर्टिकुलेट करने में। ओके, सो देखो फ्लो या जो आपका कोहेरेंस है इसको मेंटेन करने के तीन बेसिक तरीके हैं और वो काफ़ी ज़्यादा आपस में इंटररिलेटेड भी हैं। तो फर्स्ट मेथड हम देख लेते हैं, through linking of sentences from one para to the next para. मतलब क्या है कि जैसे मान लीजिए फर्स्ट पैरा था, तो फर्स्ट पैरा में आपने कोई चीज़ लिखी है, तो फर्स्ट पैरा के जो लास्ट लाइन होगी ना और सेकंड पैरा की जो फर्स्ट लाइन है वो आपस में कोरिलेट होनी चाहिए, कोरिलेट होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए आपने फर्स्ट पैरा में लिखा था कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो इकोनॉमिकली चैलेंजेस प्रोड्यूस करती है, ठीक है, तो आपने यहाँ पे इकोनॉमिक चैलेंजेस को डिस्कस किया था, but it poses some ethical challenges too, ethical challenges too. मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, एथिकल चैलेंजेस क्या हैं। तो वो जो एथिकल, ये लाइन आपने यहाँ पे लिखी है, तो मतलब हम नेक्स्ट पैरा में एथिकल चैलेंजेस के बारे में लिखने वाले हैं। तो इससे एग्जामिनर को आइडिया हो जाएगा कि हाँ ये फ्लो में गया, पहले इसने इकोनॉमिक बात करी, यहाँ एथिकल की बात करी, नेक्स्ट पैरा में इसके लास्ट में कुछ ऐसी स्टेटमेंट दे दो, पॉलिटिकल के बारे में स्टेटमेंट दे दो कि पॉलिटिकली ये चैलेंजेस हैं, तो आप नेक्स्ट पैरा में पॉलिटिकल के बारे में लिखना शुरू कर दो। तो इस तरह से क्या है कि फ्लो बना रहता है, टूटता नहीं है आपका फ्लो कि एक पैरा में कुछ और लिखा है, दूसरे पैरे में कुछ और लिखना शुरू कर दिया, थर्ड में कुछ और, आउट ऑफ the context भी नहीं जाएगा, स्कोप बहुत कम हो जाएगा उसका। फर्स्ट मेथड तो ये है। सेकंड मेथड भी इससे रलता मिलता ही है, क्योंकि यहाँ पे आप करते हैं कि आप स्विचिंग जो कर रहे हैं विद इन दी पैरा उसको आप सिग्नल आउट कर देते हैं पहले ही, तो एग्जामिनर को भी आइडिया हो जाता है कि आने वाले पैरा में हमें क्या एक्सपेक्ट करना है। ये भी सिंपल सा है, फर्स्ट की तरह ही है। जैसे मान लीजिए आप तीन पैरा लिखने वाले हैं, तो किसी, किसी भी इशू का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव आप लिख सकते हो, हिस्टोरिकली, ठीक है, कॉमा डाल के आपने ये बातें लिखनी शुरू कर दी। फिर नेक्स्ट पैरा में आपने लिख दिया पॉलिटिकली ठीक है, ऐसे। थर्ड आपने इकोनॉमिकली फिर उसमें लिख दिया। या आप ऐसे भी लिख सकते हो कि इंट्रोडक्शन में आपने लिखा कि ये ये चैलेंजेस होने वाले हैं तो पहले आप लिखोगे फर्स्टली, ठीक है, सेकंड में, सेकंड पैरा में आप लिख दोगे सेकेंडली, थर्डली, ठीक है, और यहाँ पे आप मान लीजिए यहाँ कंक्लूड करना चाहते हैं तो आप लिख दीजिए फाइनली, जैसे हिंदू के आर्टिकल्स में आता है। तो ये तरीका होता है, सेकंड तरीका होता है सिग्नलिंग करना, कि आप अपने पैरा टू पैरा जो है स्विच कर रहे हैं और एग्जामिनर को पता लग जाएगा कि हाँ ये थर्ड पॉइंट, सेकंड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट है, या इकोनॉमिक है, हिस्टोरिकल इकोनॉमिक है, या मतलब वॉक्स ऑफ लाइफ की बात करें कि यहाँ पे आप लिख सकते हो इंडिविजुअली, फैमिली लेवल्स पे, ठीक है, अब यहाँ सो एट सोसाइटल लेवल्स। तो इस तरह से क्या होता है कि चीज़ें ज़्यादा कोरिलेट होती हैं। तो ये सेकंड तरीका है स्विच करने का, सिग्नलिंग करने का। अब देखिए थर्ड मेथड है क्वेश्चनिंग एंड आंसरिंग। पर्सनली मैं इसको ज़्यादा इफेक्टिव मानता हूँ और मैं इसको यूज़ भी करता हूँ खुद। Questioning and answering, questioning and answering जो है ये एक आइडिया देता है कि आप, आपको इशू की ज़्यादा अच्छे से समझ है, ठीक है, एग्जामिनेशन अच्छा हो जाता है किसी भी इशू का क्वेश्चनिंग एंड आंसर करने से, और एग्जामिनर के लिए भी ये ज़्यादा कैची होता है। मतलब ऑब्वियसली अगर कोई भी आपका ऐसे पढ़े और आप अपने, आप खुद ही क्वेश्चन आंसर्स के फॉर्मेट में सब चीज़ें लिखते जा रहे हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी इंटरेस्टिंग रहने वाला है, क्योंकि वो अब, अब उसने क्वेश्चन पढ़ लिया तो वो आंसर के लिए आगे जाएगा ही जाएगा। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल्स के थ्रू बताता हूँ। जैसे ये देखो, वैसे ये रिलेटेड ही है पहले वालों की तरह, बट जैसे यहाँ पे आपने फर्स्ट पैरा में लिखा है कि we talked about challenges of nuclear energy, okay, but आपने लिखा है what about economic और एथिकल इम्प्लीकेशंस, ऐसे क्वेश्चन मार्क लगा दिया। तो एथिकल इम्प्लीकेशंस क्या होंगे, आपने क्वेश्चन मार्क लगा दिया तो एग्जामिनर को पता है कि आगे वाले पैरा में आप एथिकल इम्प्लीकेशंस के बारे में लिखने वाले हैं। फर्स्ट पैरा में आपने इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस पर कर दिया जस्टिफाई, अब क्वेश्चन डाल के आप ये बता रहे हो कि अब एथिकल इम्प्लीकेशंस क्या होने वाले हैं, ठीक है। सो आप जो हिंदू या इंडियन एक्सप्रेस के जो आर्टिकल्स होते हैं वहाँ पे इसको एक्सटेंसिवली यूज़ किया जाता है, अगर आप ध्यान से वो अपने उनको एडिटोरियल्स को पढ़ो। तो ये एक थर्ड तरीका है अपने ऐसे को और ज़्यादा एंगेजिंग बनाने का, अपने ऐसे में फ़्लो और कोहेरेंस को मेंटेन करने का।